बच्चों, लेखांकन के अंतर्गत अब तक हमने देखा कि किस प्रकार एक व्यापारी अपने दैनिक व्यवहारों को व्यवस्थित रूप से लिखने के लिए पंजी प्रविष्टि का प्रयोग करता है। हमने देखा कि पंजी प्रविष्टि के आधार पर हम खाता बही का निर्माण करते हैं, यानी कि पंजी के अंतर्गत किए गए अलग-अलग प्रकृति के व्यवहारों को खाता बही के अंतर्गत हम अलग-अलग खाते में वर्गीकृत कर देते हैं। जब हम पंजी प्रविष्टि कर रहे थे तो भी हमने देखा कि किस प्रकार एक व्यापारी बैंक संबंधी कई व्यवहार करता है, जैसे कि वो बैंक में कभी पैसे जमा करता है, कभी बैंक से पैसे निकालता है, कभी वो किसी व्यापारी को चेक से भुगतान करता है, तो कभी वो किसी व्यापारी से चेक से भुगतान प्राप्त करता है। कई बार एक व्यापारी बहुत सारे खर्चों के लिए चेक जारी करता है रोकड़ की जगह पे, और इसी प्रकार बहुत सारे छोटे-मोटे व्यय आय और आय व्यय का माध्यम जो होता है वो बैंक होता है। यानी कुल मिलाकर एक व्यापार में बैंक का महत्वपूर्ण स्थान होता है। ठीक इसी प्रकार खाता बही में हमने देखा कि जब हम पंजी प्रविष्टियों के आधार पर खतौनी कर रहे थे तो बहुत सारे खातों के साथ-साथ हमने बैंक खाता भी बनाया था। अब बैंक खाते में हम उन समस्त व्यवहारों का लेखा कर रहे थे जो बैंक से संबंधित थे, चाहे वो बैंक में पैसा जमा करने से संबंधित हो, निकालने से संबंधित हो या किसी आय व्यय से संबंधित हो। अब इन दो अध्यायों के आधार पर हम कह सकते हैं कि किसी भी व्यवसाय में बैंक का अपना एक महत्वपूर्ण स्थान होता है। यानी कोई भी व्यापारी जब व्यापार करना प्रारंभ करता है तो इस पूरी प्रक्रिया में बैंक उसके लिए एक महत्वपूर्ण स्थान रखता है। वास्तव में सभी व्यापारी बैंक में अपने एक चालू खाता खोलते हैं और समय-समय पर उनमें नकदी जमा करते हैं, निकालते हैं, विनिमय विपत्र, हुंडी और चेक आदि को उनमें जमा करके उसकी राशि को प्राप्त करते हैं। चेक के माध्यम से जमा करके चेक को वो कैश में परिवर्तित करते हैं। ऐसे बहुत से कार्य होते हैं जिसके लिए बैंक का सहयोग लिया जाता है। वास्तव में जब हम रोकड़ बही में किसी प्रकार की बैंक संबंधी कोई प्रविष्टि करते हैं तो जितने रुपए से उस रोकड़ बही में कमी या वृद्धि होती है, ठीक उसी उतनी है अमाउंट से पासबुक में भी कमी या वृद्धि जो भी प्रकृति है व्यवहार की उसके अनुसार होनी चाहिए। लेकिन कई बार जब वर्ष के अंत में रोकड़ बही का मिलान पासबुक के साथ किया जाता है तो ये देखा जाता है कि इसमें कुछ डिफरेंस आ रहा है, अंतर आ रहा है, जबकि ऐसा होना नहीं चाहिए। अब यहाँ पर क्या किया जाए इस स्थिति में?
तो यहाँ पर इस अंतर को समाप्त करने के लिए हम एक विवरण तैयार करते हैं जिसे हम कहते हैं बैंक समाधान विवरण। तो आज हम जानेंगे कि बैंक समाधान विवरण क्या है, किस प्रकार इसका निर्माण किया जाता है, कौन-कौन से इसके महत्व हैं, क्या इसकी विशेषताएं हैं और साथ ही साथ हम देखेंगे कि वास्तव में किस प्रकार बैंक समाधान विवरण का निर्माण किया जाता है। सबसे पहले हम सीधे सरल अर्थों में बैंक समाधान विवरण के अर्थ को जानें। तो बैंक समाधान विवरण के अर्थ को हम इस प्रकार से परिभाषित कर सकते हैं। एक ऐसा विवरण जो रोकड़ बही और पासबुक का मिलान ना हो पाने के कारण अंतर की राशि के आधार पर समायोजित करके वापस बैंक और पासबुक का जो बैलेंस होता है उसको बराबर कर देता है, यानी कि इक्वल कर देता है। अब अगर हम बात करें कि कैश बुक यानी कि रोकड़ पुस्तक और पासबुक यानी कि बैंक से संबंधित जो पुस्तक होती है उसमें संबंध क्या होता है, तो सबसे पहले हम यहाँ पे देखते हैं कि जब हम, जैसे कि हमने जनरल प्रविष्टि की, जब हम बैंक में पैसा जमा करते हैं तो वहाँ पर हमने पंजी प्रविष्टि कौन सी की, bank account debit to cash account. इसका मतलब है कि जितनी राशि हमने बैंक में जमा की उतनी राशि से हमारा पासबुक जो है वो बढ़ जाएगा, पासबुक में बढ़ी हुई राशि दिखाई जाएगी। और क्योंकि कैश हमारे पास से चली गई, कैश बुक से वो कम हो गई, इसलिए कैश की जो अमाउंट है वो कम हो जाएगी। तो बैंक यानी कि पासबुक जब बढ़ता है, पासबुक में जब अमाउंट बढ़ती है तो कैश बुक की अमाउंट कम हो जाती है। एक दूसरी स्थिति को हम उदाहरण से समझें कि मान लीजिए बैंक से पैसा निकाला, तो यहाँ पर हम जनरल एंट्री करते थे cash account debit to bank. इसका अर्थ है कि जितनी राशि से हमने बैंक से पैसा निकाला है उतनी राशि से कैश अकाउंट तो हमारा बढ़ेगा क्योंकि कैश आई हमारे फॉर्म में, लेकिन उतनी ही राशि से पासबुक जो है वो घटना चाहिए, कम होना चाहिए। और ऐसे बहुत से व्यय होते हैं, ऐसी बहुत सी आय होती है जिससे कैश बुक और बैंक पासबुक दोनों एक साथ प्रभावित होते हैं। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि काफ़ी कुछ संबंध एक पासबुक और कैश बुक में पाया जाता है। अब बैंक समाधान विवरण को और अच्छे से समझने के लिए आइए इसके कुछ परिभाषाओं पर एक नज़र डालें।
श्री विलियम पिकल्स के अनुसार सामान्यतया एक ऐसा विवरण तैयार किया जाता है जो न प्रस्तुत किए गए और न वसूल किए गए चेकों के प्रभाव को स्पष्ट करता है, बैंक समाधान विवरण कहा जाता है। प्रोफेसर आर जे विलियम्स के अनुसार बैंक द्वारा ग्राहक के लिए प्रकट की गई बाकी और ग्राहक की रोकड़ पुस्तक में बैंक के बाकी के मिलान के लिए विवरण पत्र बनाया जाता है, उसे बैंक समाधान विवरण पत्र कहते हैं।
बैंक समाधान विवरण के इन परिभाषाओं के आधार पर हमने देखा कि किस प्रकार रोकड़ बही और पासबुक एक दूसरे से संबंधित होते हैं और इनसे संबंधित जो अमाउंट होते हैं, राशियाँ होती हैं, इनके जो शेष होते हैं, उनमें भी आपस में संबंध होना चाहिए, वो टैली होनी चाहिए। लेकिन अगर ऐसा नहीं हो पाता है तो उस कंडीशन में हमको बैंक समाधान विवरण बनाने की आवश्यकता पड़ती है। तो वास्तव में बैंक समाधान विवरण की विशेषताएँ क्या-क्या है, इस पर एक नज़र डालें तो सबसे पहले हम देखते हैं कि ये पृथक रूप से तैयार किया जाता है। आ, जो लेखांकन के अंतर्गत जो लेखे किए जाते हैं, और हमने खाता बही में देखा कि बहुत सारे अलग-अलग खाते बनाए जाते हैं, उनके अंतर्गत बैंक समाधान विवरण नहीं बनाया जाता, बल्कि अलग से जबकि पासबुक का और कैश बुक का मिलान करने पर हम देखते हैं कि किसी प्रकार का कोई अंतर आ रहा है तो हम समझ जाते हैं कि किसी प्रकार की कोई त्रुटि हुई है, या तो हम कोई राशि लिखना भूल गए हैं या अधिक लिख दिए हैं। इस प्रकार की बहुत सारी त्रुटियां हो सकती हैं। तो उनको ढूँढने के लिए, उनको समायोजित करने के लिए, उनका सुधार करने के लिए अलग से बैंक समाधान विवरण बनाया जाता है। दूसरी इसकी विशेषता यह है कि शेष का मिलान करता है। जैसे कि हमने बात कही कि पासबुक का जो शेष है वो रोकड़ बुक के शेष से उसका मिलान अगर नहीं हो पा रहा है और इस कंडीशन में अगर हम बैंक समाधान विवरण तैयार कर लेते हैं, त्रुटियों को हम पकड़ लेते हैं और उसके आधार पर जो हमारे नियम हैं, आगे हम देखेंगे कि किन-किन नियमों को फॉलो करते हुए हम बैंक समाधान विवरण बनाते हैं, तो उन नियमों के आधार पर हम बहुत आसानी से बैंक समाधान विवरण तैयार कर सकते हैं और इस पूरे विवरण के तैयार हो जाने के बाद हम रोकड़ बही और पासबुक के शेष का मिलान कर सकते हैं। तीसरी इसकी एक महत्वपूर्ण विशेषता है कि निश्चित तिथि को ये बनाया जाता है। कोई भी व्यापारी अपने खातों को खोलने और बंद करने की जो तिथि होती है वो पहले से निर्धारित करके रखता है, निश्चित करके रखता है, जिसे हम वित्तीय वर्ष के नाम से भी जानते हैं। वित्तीय वर्ष जो होता है वो वास्तव में हम 1 अप्रैल से 31 मार्च तक के लिए रखते हैं, लेकिन कई व्यापारी अपनी सुविधा के अनुसार इसमें परिवर्तन भी करते हैं। कुछ व्यापारी इसे एक, एक जनवरी से 31 दिसंबर भी रखते हैं और कुछ अपनी सुविधा के अनुसार अलग-अलग समय पर रखते हैं, लेकिन जो भी है वो पूर्व निश्चित होता है। और जब बात आती है बैंक समाधान विवरण बनाने की, तो वास्तव में ये उस निश्चित तिथि को ही बनाया जाता है जिसके आधार पर जो भी व्यापारी है वो अपने बुक्स ऑफ, वो अपनी बुक्स ऑफ अकाउंट क्लोज करते हैं। एक इसकी महत्वपूर्ण विशेषता ये भी है कि ये ग्राहक के द्वारा बनाया जाता है। जब हम बात बैंक संबंधी व्यवहारों की करते हैं तो इसमें हम देखते हैं कि दो पक्षकार होते हैं, एक बैंक और दूसरा व्यापारी। तो ये जो ढूँढने का काम होता है कि त्रुटि कहाँ हुई है, कैश बुक में कम क्यों दिखा रहा है, पासबुक में ज़्यादा क्यों दिखा रहा है, या तो पासबुक में ज़्यादा अमाउंट हो गई है और कैश बुक में कम, जो भी हो, मिलान नहीं हो पा रहा है। तो मिलान करने या त्रुटि ढूँढने का जो काम होता है वो बैंक का ना होकर ग्राहक का, यानी कि बैंक का जो कस्टमर है, यानी वास्तव में जिसे हम कहते हैं व्यापारी, तो व्यापारी का काम होता है कि वो त्रुटियों को ढूंढे, शेष का मिलान करे और बैंक समाधान विवरण बनाए। वैसे ही इसकी एक विशेषता ये भी है कि इससे छल कपट का भी पता चलता है। हालाँकि ये बात अलग है कि कई बार त्रुटियाँ हो जाती है, जैसे बैंकों में हम चेक जमा करने के लिए भेजते हैं, लेकिन गलती से वो बैंक समाधान विवरण बनाने की तिथि तक वो संग्रहित नहीं हो पाता है। और ऐसे बहुत सारी चीज़ें होती है, जैसे बैंक ने बैंक व्यय लगाए लेकिन रोकड़ बही में हम नहीं लिख पाए, ये बाय मिस्टेक होती हैं। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि कुछ लेखापाल जो होते हैं या कुछ व्यापारी जो होते हैं वो जानबूझकर इस अमाउंट को छुपाने की कोशिश करते हैं, लेकिन जब कैश बुक और बैंक की पासबुक का हम मिलान करते हैं तो ये जो छल कपट वाली स्थितियाँ होती है वो बहुत आसानी से पकड़ में आ जाती हैं। तो ये कुछ इसकी विशेषताएँ हैं। और साथ में अगर हम इसके महत्व या लाभ पर एक प्रकाश डालें तो यहाँ पे भी हम देखते हैं कि लगभग जो विशेषताएँ हैं उन्हीं के आधार पर हम इसके महत्व को भी प्रकट कर सकते हैं। जैसे इसका महत्व एक ये है कि त्रुटियों का पता लगाता है। हमने विशेषताओं में भी इस बात को देखा कि ये इसकी बहुत बड़ी विशेषता है कि त्रुटियों का पता चलता है, तो एक प्रकार का ये लाभ भी है कि इससे आसानी से त्रुटियों का ज्ञान हो जाता है। दूसरा हम कह सकते हैं कि रोकड़ बही में लेखा करने का ये आधार होता है। वास्तव में ये जो बैलेंस होते हैं, जो शेष होते हैं, इन्हीं शेष के आधार में रोकड़ बही में लेखा किया जाता है। तो इसके लिए भी इसका एक बहुत महत्वपूर्ण स्थान है, इसका एक लाभ है कहा जा सकता है। एक बात महत्व के रूप में ये कही जा सकती है कि बैंक संबंधी गलतियों में सुधार किया जा सकता है। कई बार हमको पता ही नहीं रहता है कि बैंक संबंधी हमारी जो पासबुक है उसमें कुछ त्रुटियाँ हो गई हैं, कुछ अमाउंट कम ज़्यादा हो गई है। तो ऐसी कंडीशन में जब हम बैंक संबंधी लेखे यानी कि पासबुक का और रोकड़ बुक का दोनों का मिलान करते हैं तो हमको बहुत आसानी से पता चल जाता है कि बैंक में किस किस तरह की त्रुटियाँ हुई है या कौन से अमाउंट ज़्यादा लिखा गई है या कोई अमाउंट कम लिखा गई है। वैसे ही एक पॉइंट हम इसमें ये भी कह सकते हैं कि अंकेक्षण के लिए भी ये बहुत ज़रूरी है। वास्तव में एक अंकेक्षक जब अंकेक्षण करता है तो वो प्रयास करता है कि किसी न किसी प्रकार की वो त्रुटि को पकड़ पाए, देख पाए कि क्या इसमें मिस्टेक है। तो इस कंडीशन में जब वो बैलेंस चेक करता है, कैश बुक को अलग से चेक करता है, पासबुक को अलग से चेक करता है, यानी कि जब वो पूरा का पूरा अंकेक्षण का जब वो काम करता है तो उस दौरान भी इस तरह की जो त्रुटियाँ होती हैं वो ना हो, ना देखने को मिले, इसलिए पहले से ही बैंक समाधान विवरण तैयार कर लिया जाता है।
साथ ही वास्तविक शेष का ये ज्ञान लगा, इससे पता चलता है। आगे जब हम क्रियात्मक प्रश्नों को हल करेंगे तो हम देखेंगे कि किस प्रकार हम पासबुक के शेष के आधार पर रोकड़ बही का शेष और रोकड़ बही के शेष के आधार पर पासबुक के शेष को ज्ञात करते हैं। अब अगर हम बात करें कि रोकड़ बुक पुस्तक और पासबुक के शेष में अंतर के कारण क्या है, वास्तव में हमने देखा कि पूरा का पूरा बैंक समाधान विवरण बनाने का आधार ही यही है, कारण ही यही है कि रोकड़ पुस्तक और पासबुक में अंतर आ जाता है। लेकिन क्यों आता है अंतर, इसके क्या कारण है, इस पर एक नजर डालें। तो अंतर के ये जो कारण है इसको हम दो भागों में विभाजित करके जानेंगे। एक तो ऐसी प्रविष्टि जिनका लेखा रोकड़ बही में तो कर दिया गया है लेकिन पासबुक में नहीं किए, गलती से नहीं किए, भूल गए, त्रुटि हो गई या अन्य किसी भावना से, जैसे हमने देखा कि छल कपट की भी संभावना बनी रहती है, तो किसी भी कारण से, लेकिन रोकड़ बही में प्रविष्टि हुई है लेकिन और पासबुक में प्रविष्टि नहीं हुई है। दूसरी एक कंडीशन बनती है ऐसे लेखे जिनकी पासबुक में तो एंट्री हो गई है लेकिन रोकड़ पुस्तक में उनकी प्रविष्टि नहीं हुई है। अब क्यों नहीं हुई, इसके भी अपने बहुत से कारण हो सकते हैं। फर्स्ट कंडीशन की अगर हम बात करें, यानी कि रोकड़ पुस्तक में प्रविष्टि हो जाना लेकिन पासबुक में प्रविष्टि ना होना, तो ऐसी कौन-कौन सी दशाएं बनती है फर्स्ट कंडीशन में? सबसे पहला बिंदु इसके अंतर्गत आता है निर्गमित चेक भुगतान के लिए अप्रस्तुत। एक व्यापारी अपने व्यापार में बहुत सारे व्यवहार के लिए, बहुत सारे लेन देन के लिए चेक का प्रयोग करता है, क्योंकि बहुत आसानी से वो लेन देन कर पाता है चेक के माध्यम से। कई बार ऐसा होता है कि किसी भी तरह के भुगतान के लिए वो कोई चेक जारी कर देता है किसी अन्य व्यापारी को, किसी अन्य पक्षकार को, और अपने पास वो एंट्री भी कर देता है, रोकड़ बही में वो प्रविष्टि कर देता है, लेकिन जिस तिथि तक बैंक समाधान विवरण बनाया गया उस तिथि तक वो जो अगला व्यापारी था जिसको उसने चेक दिया था उसको वो बैंक में प्रस्तुत नहीं किया है, बैंक में ले जाके जमा नहीं किया है। लेकिन पहला जो व्यापारी था वो ये मानता है कि मैंने तो चेक निर्गमित कर दिया, इशू कर दिया, यानी कि मेरे पासबुक से इतना पैसा कट गया होगा। लेकिन पासबुक से पैसा तभी कटेगा जब वो अगला व्यापारी उस चेक को ले जाकर बैंक में जमा करेगा। अब ये ऐसी स्थिति बन गई जो रोकड़ पुस्तक में तो प्रविष्टि जहां पर हो गई लेकिन पासबुक में प्रविष्टि अभी तक नहीं हो पाई। तो ये एक कारण बनता है दोनों में अंतर का।
दूसरा कारण हम देखें तो यहाँ बनता है संग्रह हेतु भेजे गए चेक असंग्रहित। कई बार व्यापारी अपने अकाउंट में पैसे जमा करने के लिए, चेक जमा करने के लिए भेजता है और जैसे ही वो चेक जमा करने के लिए भेजता है बैंक को, अपने कैश बुक में वो तुरंत उसकी एंट्री कर देता है, तुरंत उसने उतनी अमाउंट को वो बढ़ा देता है, प्लस कर देता है, तुरंत ही उतनी अमाउंट की एंट्री वो रोकड़ बही में कर देता है। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि बैंक समाधान विवरण बनाने की तिथि तक वो जो अमाउंट रहती है वो चेक, वो जो अमाउंट रहती है वो चेक के द्वारा बैंक में जमा नहीं हो पाती है। अब ऐसी कंडीशन में फिर से कैश बुक और बैंक की पासबुक में अंतर आना स्वाभाविक है। तीसरी एक कंडीशन बनती है जब चेक या विपत्र का अनादरण होता है। एक व्यापारी चेक या विपत्र जमा करने के लिए बैंक में भेज देता है और जैसे ही वो बैंक में भेजता है तुरंत अपनी रोकड़ बही में वो प्रविष्टि कर देता है, लेकिन बाद में होता ये है कि उसका जो चेक है वो बैंक के द्वारा डिसऑनर्ड कर दिया जाता है, अनादृत कर दिया जाता है, और लेकिन उसकी सूचना जो है बैंक उस व्यापारी को नहीं देता है। कब तक नहीं दे पाता है? जब तक बैंक समाधान विवरण बन गया होता है उस तिथि के पहले वो नहीं दे पाता, बैंक ये सूचना नहीं दे पाता। अगर बैंक सूचना दे देता तो वो व्यापारी भी अपने कैश बुक में अनादरण की प्रविष्टि कर देता, लेकिन सूचना न मिल पाने के कारण ऐसा करने से वो चूक जाता है। अब ये ऐसी स्थिति बनती है कि पासबुक और कैश बुक में फिर से डिफरेंस आ जाता है। अगली एक स्थिति बनती है जबकि चेक या विपत्र ये जो होते हैं ये रोकड़ पुस्तक में डेबिट कर दिए जाते हैं, यानी कि भेज दिया गया, रोकड़ पुस्तक में डेबिट कर दिया गया, लेकिन बैंक या पासबुक में उसको लिखना भूल जाते हैं। तो ये भी एक ऐसी कंडीशन बनती है जब दोनों में डिफरेंस आ जाता है। अब अगर हम बात करें ऐसी प्रविष्टियों की जिनका लेखा पासबुक में तो किया गया लेकिन रोकड़ बही में इनकी प्रविष्टि करनी रह गई, भूल गए, तो इसमें सबसे पहला पॉइंट आता है बैंक द्वारा डेबिट किए गए व्यय। बैंक अपने ग्राहकों के लिए बहुत सारे कार्य करता है, बहुत सारी उनकी सेवाएं वो करता है और बदले में वो कमीशन, ब्याज, इस तरह के बहुत सारे व्यय भी वो लगाता है। वास्तव में कई बार ऐसा होता है कि बैंक इन सेवाओं के बदले व्यय करता है, बैंक व्यय डेबिट कर देता है, लेकिन इसकी सूचना व्यापारी को नहीं दे पाता है, व्यापारी को किसी कारणवश नहीं मिल पाती, तो वो अपनी कैश बुक में किसी प्रकार की कोई प्रविष्टि नहीं करता है। अब ऐसी कंडीशन में जब बुक्स ऑफ अकाउंट क्लोज की जा रही होती है तो ये देखा जाता है कि पासबुक और कैश बुक में अंतर आ रहा है।
एक कंडीशन बनती है जब बैंक द्वारा सीधा भुगतान कर दिया जाता है। कई बार एक बैंक जो होता है वो किसी ग्राहक को, वो किसी ग्राहक को किसी व्यापारी की ओर से सीधा भुगतान कर देता है उस व्यापारी के अकाउंट में से, लेकिन इसकी सूचना, इसका ज्ञान उस व्यापारी को नहीं हो पाता है, चाहे उस व्यापारी की त्रुटि हो या बैंक ने सूचना देने में विलंब किया हो, कोई भी कंडीशन हो, लेकिन व्यापारी के पास अगर सूचना नहीं है तो वो अपनी रोकड़ पुस्तक में किसी प्रकार की कोई उसने अभी तक प्रविष्टि नहीं की है, ये माना जाएगा। अब ये एक ऐसी दशा बनती है कि फिर से पासबुक और रोकड़ बुक में अंतर आने लगता है। ठीक इसी प्रकार एक स्थिति बनती है जबकि भुनाए गए जो विपत्र है उनका अनादरण हो जाता है। जैसे ही विपत्र भुनाने के लिए, बट्टे पर भुनाने के लिए प्राप्त होते हैं, व्यापारी तुरंत रोकड़ पुस्तक में उसकी एंट्री कर देता है, लेकिन बाद में पता चलता है कि वो जो विपत्र भुनाने के लिए दिए गए थे वो अनादृत हो गए, डिसऑनर्ड हो गए। अब क्योंकि व्यापारी तो पहले से प्रविष्टि उसकी कर दिया है, अगर इसकी सूचना समय रहते बैंक दे देता है तो वापस उसकी विपरीत प्रविष्टि की जा सकती है, लेकिन अगर बैंक समाधान विवरण बनाने की तिथि तक इसकी सूचना व्यापारी को नहीं मिल पाती तो फिर अंतर आने की संभावना बनी रहती है, अंतर आता है और फिर उस अंतर को कैसे ठीक किया जाए इसके लिए फिर बैंक समाधान विवरण की आवश्यकता पड़ती है। एक कंडीशन अगली ये भी बनती है कि कई बार ग्राहक डायरेक्ट किसी व्यापारी के अकाउंट में पैसे जमा कर देता है, लेकिन उस व्यापारी को सूचना नहीं देता। अब पासबुक में तो वहां पर अमाउंट बढ़ गई, लेकिन व्यापारी ने अपनी रोकड़ पुस्तक में किसी प्रकार की कोई प्रविष्टि की नहीं, क्योंकि उसको मालूम ही नहीं है कि उसके पासबुक में कुछ अमाउंट डाली गई है किसी ग्राहक के द्वारा। तो फिर जब मिलान किया जाता है तो उतने अमाउंट से फिर से डिफरेंस आने लगता है पासबुक और कैशबुक में। बिल्कुल ऐसे ही लिपिक संबंधी कई त्रुटियां होती हैं। हम कई बार देखते हैं कि बैंक एक चेक जारी कर देता है, आ, हम कैश बुक में उसकी एंट्री भी कर देते हैं, लेकिन अकाउंटेंट जो होता है वो समय रहते उसको बैंक में संग्रहित नहीं करता है, जमा नहीं करता है। कई बार बैंक के जो लिपिक होते हैं उनसे भी त्रुटियां होती हैं कि कोई व्यापारी संग्रह हेतु चेक लाकर देता है, लेकिन समय रहते वो संग्रहित नहीं हो पाता है उसकी पासबुक में, उसके अकाउंट में। तो ऐसे बहुत सारी त्रुटियां होती हैं जिनके कारण पासबुक और कैश बुक का जो टोटल जो बैलेंस आना चाहिए उसमें अंतर दिखाई देता है। तो हमने देखा कि किस प्रकार कौन-कौन से कारण हैं जिसके कारण पासबुक और कैश बुक में काफ़ी अंतर देखने को मिलता है। वास्तव में इस अंतर का प्रभाव क्या पड़ता है, कब कौन सी राशि कम होती है, कौन सी राशि बढ़ती है, या कोई अमाउंट अंतर आने पर भी जो है वो पूर्ववत ही बनी रहती है, इसको एक टेबल के माध्यम से बहुत अच्छे से समझने का प्रयास करते हैं।
पासबुक और रोकड़ बुक के अंतर के कारण तथा उनका प्रभाव। पहला, अंतर के कारण। ऐसा व्यवहार जिनका लेखा रोकड़ बही में किया गया हो लेकिन पासबुक में नहीं किया गया हो, जिसके अंतर्गत पहला बिंदु आता है, जारी किए गए चेक जो भुगतान के लिए प्रस्तुत नहीं हुए, cheque issued but not presented for payment. इस कंडीशन में रोकड़ बही का बैंक शेष पूर्व की तुलना में कम हो जाता है, जबकि पासबुक का शेष पूर्ववत रहता है। दूसरा, बैंक में जमा किए गए चेक जिनका संग्रहण नहीं हुआ है, cheque deposited but not collected by the bank. इस कंडीशन में रोकड़ बही का बैंक शेष पूर्व की तुलना में अधिक हो जाता है, लेकिन पासबुक का शेष पूर्ववत रहता है। तीसरा, विनिमय विपत्र चेक आदि का बैंक द्वारा अनादरित हो जाना, Dishonoured bill cheque by the bank. इस कंडीशन में रोकड़ बही का बैंक शेष पूर्व से अधिक हो जाता है, जबकि पासबुक का शेष पूर्ववत रहता है। चौथा, प्राप्त चेक जो रोकड़ के बैंक स्तंभ में नामे किए गए किंतु बैंक में नहीं भेजे गए, received cheque debited to bank column but not sent to the bank for collection. इस कंडीशन में रोकड़ बही का बैंक शेष पूर्व की तुलना में अधिक हो जाता है, जबकि पासबुक का शेष पूर्ववत रहता है। पांचवा, निर्गमित चेक बैंक द्वारा अनादरित किए गए, cheque issued cheque dishonoured by the bank. इस कंडीशन में रोकड़ बही का बैंक शेष पूर्व की तुलना में अधिक हो जाता है, जबकि पासबुक का शेष पूर्ववत रहता है। दूसरी वह दशा जिसमें ऐसे व्यवहार जो पासबुक में लिखे गए हों किंतु रोकड़ बही में नहीं लिखे गए हों। इसमें फर्स्ट कंडीशन में जबकि अधिविकर्ष पर ब्याज एवं बैंक द्वारा लगाया गया बैंक व्यय आदि, interest on overdraft expenses charge by the bank, इस कंडीशन में रोकड़ बही का बैंक शेष पूर्ववत रहता है, जबकि पासबुक का शेष पूर्व की तुलना में कम हो जाता है। दूसरा, बैंक द्वारा जमा किया गया ब्याज interest credited by the bank, इस कंडीशन में रोकड़ बही का बैंक शेष पूर्ववत रहता है, जबकि पासबुक का शेष पूर्व की तुलना में अधिक हो जाता है। तीसरा, लाभांश तथा ब्याज आदि का बैंक द्वारा संग्रह, dividend and interest etcetera collected by the bank, इस कंडीशन में रोकड़ बही का बैंक शेष पूर्ववत रहता है, जबकि पासबुक का शेष पूर्व की तुलना में अधिक हो जाता है।
चौथा, बैंक द्वारा व्यापारी की ओर से किया गया सीधा भुगतान, direct payment by the bank. इस कंडीशन में रोकड़ बही का बैंक शेष पूर्ववत रहता है, जबकि पासबुक का शेष पूर्व की तुलना में कम हो जाता है। पांचवा, बैंक द्वारा भुनाए गए प्राप्य विपत्रों का अनादरण, डिसऑनर्ड ऑफ डिस्काउंटेड रिसीवेबल। इस कंडीशन में रोकड़ बही का बैंक शेष पूर्ववत रहता है, जबकि पासबुक का शेष पूर्व की तुलना में कम हो जाता है। चौथा, ग्राहकों द्वारा बैंक में प्रत्यक्ष जमा, direct deposited by the customer into bank. इस कंडीशन में रोकड़ बही का बैंक शेष पूर्ववत रहता है, जबकि पासबुक का शेष पूर्व की तुलना में अधिक हो जाता है। छठवां, पासबुक की लिपिकीय त्रुटि, क्लरिकल एरर इन पासबुक। इस कंडीशन में रोकड़ बही का बैंक शेष पूर्ववत रहता है, जबकि पासबुक का शेष परिवर्तित हो जाता है।